एक बार एक आदमी मछली पकड़ने गया। वहां उसने पूरी तरह से मेहनत करी, हर एक तरीका आजमाया जिससे वह मछली पकड़ सके, लेकिन वो नाकामयाब रहा और शाम हो गई। अब वो परेशान होकर ये सोचने लगा कि अब मैं खाली हाथ घर जाऊंगा तो मैं और मेरा परिवार खाएंगे क्या। तभी उसने देखा कि पास में एक मछली बाजार है। वो जल्दी से मछली की दुकान पर गया और बोला, मैं चार मछलियां खरीदूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है कि आप मुझे मछलियां जिंदा ही देंगे और मैं उन्हें खुद पकड़ूंगा और फिर खरीदूंगा। दुकानदार ये सुनकर हैरान रह गया कि क्या अजीब आदमी है, लेकिन उसने एक बड़ी बाल्टी में पानी भरकर उसमें चार मछलियां डाल दी। आदमी ने एक एक करके चार मछलियां पकड़ी और दुकानदार को पैसे दिए। दुकानदार ने उससे पूछा कि भाई आप कैसे हो? अगर आपको मछलियां चाहिए ही थीं तो आप ऐसे ही ले लेते, इतना सब करने की क्या जरूरत थी? ये सुनकर उस आदमी ने कहा कि अब जब मैं घर जाऊंगा तब मेरा परिवार मुझसे ये सवाल जरूर पूछेगा कि आपने कितनी मछलियां पकड़ी, तब मैं उनसे ये कह पाऊंगा कि मैंने चार मछलियां पकड़ी हैं। तब मुझे कोई दुख भी नहीं होगा कि मैंने कोई झूठ बोला, क्योंकि ये मछलियां सच में मैंने पकड़ी हैं। अब मैं जब कल मछलियां पकड़ने जाऊंगा तो यह सोचकर जाऊंगा कि आज मैं नाकामयाब नहीं होऊंगा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जिंदगी में आपको असफलता कई बार मिलेगी, लेकिन अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप असफल होकर ही दुखी रहना चाहते हो या फिर सफलता का रास्ता ढूंढकर खुश होना चाहते हो। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।